नमस्कार मंडली, कैसे हैं? तो आज हम आए हैं श्री महागणपति रांजणगांव के दर्शन करने। यह मंदिर गणपति के ashtvinayak मंदिरों में से एक है। यहाँ पे गणपति का महागणपति स्वरूप आपको देखने को मिलता है। तो चलिए करते हैं दर्शन महागणपति के। बोलिए मेरे साथ, गणपति बप्पा मोरया। तो चलिए हम निकल पड़े अपने रांजणगांव के सफर पर। महागणपति का मंदिर रांजणगांव में स्थित है और रांजणगांव पुणे जिले से करीब 50 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। इस जगह जाने के लिए बस, ट्रेन या कार सभी की प्रॉपर कनेक्टिविटी मिल जाती है। यह मंदिर अष्टविनायकों में से एक है। रांजणगांव के महागणपति को अष्टविनायकों के चौथे गणपति के रूप में जाना जाता है। ashtvinayak की सभी प्रतिमाएं स्वयंभू मानी जाती है। दोस्तों, पूरे रास्ते आपको खाने पीने की भरपूर स्टॉल्स और शॉप्स मिलेंगी, कोई कमी नहीं है यहाँ पर। मैं दो तरह के डिशेस को आपको ज़रूर रिकमेंड करूँगी, वो है यहाँ का वड़ा पाव और मिसल पाव। अगर आप यहाँ पे आते हैं तो वड़ा पाव और मिसल पाव ज़रूर टेस्ट करिए। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको चाय के खास स्टॉल्स मिलेंगी जिनका नाम है अमृत तुल्य। उसके अलावा आपको यहाँ पे गुड़ाचा चाह यानी कि गुड़ की चाय भी मिलेगी जो टेस्ट में ऑसम रहती है। मेरा आपको रिकमेंडेशन रहेगा कि आप यहाँ आई हैं तो गुड़ का चाय ज़रूर पी के जाइए। सो मंडली, अब हम पहुँचने वाले हैं अपने डेस्टिनेशन की तरफ और ये देखिए मेरे राइट हैंड की तरफ हम पहुँच गए हैं mahaganpati रांजणगांव।
सो दोस्तों, ये देख सकते हैं आप यहाँ पे Ranjangaon में श्री महागणपति के मंदिर का ये भव्य प्रवेश द्वार पूरे पत्थरों से बना हुआ है। ये भव्य प्रवेश द्वार श्री महागणपति Ranjangaon. इस प्रवेश द्वार के दोनों तरफ दाहिने और बाएं तरफ आपको बड़े-बड़े इस तरह से दो हाथी की मूर्तियां बनी हुई दिखेंगी जो बहुत ही सुंदर है। प्रवेश द्वार के अंदर की तरफ देखेंगे तो सभी ashtvinayak के जो गणपति है उनकी छोटी-छोटी मूर्तियां लगी हुई है। भव्य प्रवेश द्वार से अंदर आने पर कई तरह की दुकानें दिखाई देंगी, जिसमें मुख्य रूप से हार और फूल की दुकानें हैं। इसके अलावा प्रसाद की भी दुकानें मिलेंगी। साथ ही साथ यहाँ पे लॉजिंग और बोर्डिंग की भी व्यवस्था रहती है भक्तों के रहने के लिए। यहाँ पे गणेश जी को चढ़ाने वाले प्रसाद में खास लाल रंग का गुड़हल का फूल चढ़ाया जाता है। ऐसा माना जाता है कि लाल रंग का गुड़हल का फूल गणेश जी को अत्यंत प्रिय है। यहाँ पर आपको बुधवार के दिन, संकष्टी के दिन और गणेशोत्सव के दिनों में अत्यंत भीड़ का सामना करना पड़ेगा, परंतु बाकी दिन सामान्य रहेंगे। यह मंदिर पूर्वाभिमुख है। मंदिर के मुख्य द्वार पर दोनों ओर विशाल द्वारपाल बनाए गए हैं।
mahaganpati की जो मूल मूर्ति है उसे महोत्कट कहा जाता है। इसमें 10 सूंड और 20 भुजाएं हैं। इस मंदिर का निर्माण 9वीं से 10वीं शताब्दी में किया गया है। श्रीमंत Madhavrao Peshwa ने मूर्ति के चारों ओर पत्थर का गर्भगृह बनाया, जबकि मंदिर के हॉल का काम इंदौर के सरदार कीबे ने किया था। मंदिर के दाहिनी ओर एक लंबे गलियारे में बहुत ही सुंदर पेंटिंग्स के द्वारा इस मंदिर के पौराणिक इतिहास को दर्शाया गया है। पुराणों के अनुसार प्राचीन काल में गृत्समद नाम के महर्षि हुआ करते थे। वह गणेश जी के भक्त थे। उनका पुत्र था त्रिपुरासुर। वह अपने पिता के कहने पर उसने गणेश जी की उपासना की और गणेश जी ने प्रसन्न होकर उसे आशीर्वाद दिया, परंतु आशीर्वाद पाकर वह अत्याचारी बन गया और उसके अत्याचारों से तंग आकर देवता महादेव से रक्षा की प्रार्थना की। परंतु महादेव को ज्ञात हुआ कि त्रिपुरासुर को हराना आसान नहीं, क्योंकि उसे गणेश जी का आशीर्वाद प्राप्त है। तब महादेव ने गणेश जी की उपासना की। गणेश जी ने प्रसन्न होकर उन्हें इसी स्थान पर दर्शन दिए और विजयश्री का आशीर्वाद दिया और इस प्रकार गणेश जी के आशीर्वाद से महादेव ने त्रिपुरासुर का वध किया और इसीलिए उन्हें त्रिपुरारी महागणपति के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, मंदिर के इस प्रांगण में आपको दत्त भगवान का मंदिर और महादेव का भी एक छोटा सा मंदिर देखने को मिलेगा। यहाँ पर प्रसाद के मोदक मिलते हैं और जिन भक्तों को अभिषेक करने की इच्छा है वे लोग अपना नाम रजिस्टर करवाकर अभिषेक भी करवा सकते हैं। यहाँ पर भक्तों की रुकने के लिए उत्तम व्यवस्था है। भक्त निवास में आप रुक सकते हो और यहाँ पे भोजन प्रसादी भी उपलब्ध है, वो भी बिल्कुल निःशुल्क, जो कि बहुत ही स्वादिष्ट होती है।
तो दोस्तों, जैसा कि आपको बताया कि इसी स्थान पर महादेव ने गणेश जी का आह्वान किया और गणेश जी ने उन्हें प्रसन्न होकर विजय का आशीर्वाद दिया, तो यह स्थान रांजनगांव के नाम से प्रसिद्ध हुआ। फ्रेंड्स, रांझन शब्द का अर्थ है प्रसन्न। इतिहास के अनुसार पूर्व में इस स्थान का नाम मणिपुर हुआ करता था। फ्रेंड्स, जैसे ही आप मंदिर से बाहर निकलोगे आपको बहुत सारी शॉप्स दिखाई देंगी शॉपिंग के लिए।
भैया ये गजरा।
दोस्तों, मंदिर से निकलने के बाद आपको चाय नाश्ते के लिए यहाँ पे बहुत सारी स्टॉल्स मिल जाएंगी। तो मंडली, कैसी लगी आपको आज की ashtvinayak mahaganpati रांजणगांव की यात्रा? अगर आप भी ashtvinayak के दर्शन करके आए हो तो अपने अनुभव ज़रूर बताइए। और अगर आपको ये मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, इसमें कमेंट करें और इस वीडियो को शेयर करें ताकि गणपति बाप्पा का आशीर्वाद सबको मिल सके। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। गणपति बाप्पा मोरया।